हाउ टो फिक्स पेटीम नो इंटरनेट कनेक्शन प्राब्लम स्वागते दोस्तों आप सभी को टिगिराच यूटुब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना पेटीम का जो एरोर आपको शो होता है नो इंटरनेट कनेक्शन इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाइ स्टेप प्रॉसेस में तो वीडियो के साथ बने रही है और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजेगा तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जब भी हम अपना पेटियम का इस्तमाल करते हैं चाहे वो लोगीन हो चाहे वो कोई प्रड़क को खरितने का काम हो या फिर कोई भी ट्रांजेक्शन वगेरा हम कुछ भी करते हैं यदि आपको ये एरोर आता है वो करते हैं नो लिया इसका तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसे सॉल्फ कर सकते हैं सबसे पहला बात तो यह है कि आपको एक बार चेक कर लेना है कि आपका इंटरनेट कनेक्शन बंद है की नहीं कभी कभी आटोमेटिकली इंटरनेट कनेक्शन बंद हो जाता है तो हमें ये देखने के लिए मिलता है, ठीक है, तो यदि internet connection बंद है, तो आप on कर लिजे, आपका problem solve हो जाएगा, लेकिन यदि already on है, फिर भी आपको problem हो रहा है, तब आपको क्या करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, आपको सबसे पहले तो जाना है, play store पे, और play store में जान पे update मांगा जा रहा है, तो आपको यहाँ पे update कर लेना है, ठीक है, यह update करने के बाद में दोस्तों, आपका problem जो है, fix हो जाना चाहिए, by any chance यदि फिर भी problem fix नहीं होता है, तब आपको क्या करना है, simply आपको bake आना है, settings में चले जाना है, अपने mobile का settings पे, और इसके बाद म यहाँ पे app manager के नाम से show होगा, ठीक है, basically आपको applications पे आना है, और यहाँ पे आपको ढूनना है, paytm, तो चलिए हम ढून लेते हैं, यहाँ पे paytm, paytm के ऊपर simply आप click कर लिजएगा, storage usage में चले जाएए, और clear data में click करके, इसे clear कर दीजएगा, अब यह clear करने के बाद में आपको क्या करना है, simply आप back चलियाए, और यहाँ पे आपको क्या करना है, permission पे चले जाएगा, permission पी जाने के बाद में, यह सारा permission आपको allow कर देना है, यह सारा permission allow कर दीजएगा, यह allow करने के बाद में, आपको simply अपना paytm app जो है, वो open कर लिजएगा, आपका problem fix हो जाएग तो उमीत करतों आपको विडियो पसंदाओगा, thanks for watching